हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आपका भाई लेकर आया है न्यू job ki khabar. तो इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर से कर देना। एंड अगर आपको ये चैनल पर वीडियो हेल्पफुल लगे तो आप ये चैनल को इजीली सब्सक्राइब करके रख सकते हैं ताकि जो भी न्यू वीडियो अपलोड हो उसकी नोटिफिकेशन भी सबसे पहले आप तक प्रोवाइड हो सके। चलिए ये रिक्रूटमेंट के बारे में डिस्कस करते हैं। आईपीआर की तरफ से 2023 की लेटेस्ट रिक्रूटमेंट यहाँ पर आपको देखने को मिलने वाली है। Institute for plasma Research की तरफ से ये न्यू वैकेंसी 2023 की तरफ से आपको देखने को मिलने वाली है। डिटेल में डिस्कस करने वाले इस वीडियो के अंदर, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहना, जब भी आपके यहाँ सभी क्वेश्चन एंड डाउट यहाँ आपके क्लियर होने वाले। सिलेक्शन प्रोसेस किस तरीके से रहने वाला है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया किस तरीके से रहने, कौन कौन से स्टूडेंट इस रिक्रूटमेंट के लिए यहाँ पर एलिजिबल रहने वाले और जो यहाँ आपकी लास्ट डेट रहने वाली है वो किस तरीके से रहने वाली है, अप्लाई करने का प्रोसेस किस तरीके से रहने वाला है। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहना, जब भी आपके यहाँ सभी क्वेश्चन एंड डाउट यहाँ आपके क्लियर होने वाले। और ये जो रिक्रूटमेंट है वो रेगुलर बेसिस पे यहाँ आपको रिक्रूटमेंट देखने को मिलने वाली है। एज अ फ्रेशर आप इस रिक्रूटमेंट के लिए एलिजिबल रहने वाले। ऑल इंडिया के कैंडिडेट यहाँ पर एलिजिबल रहने वाले, कोई भी स्टेट हो या कोई भी डिस्ट्रिक्ट हो आप यहाँ पर इजीली अप्लाई कर सकते हैं। बट इस रिक्रूटमेंट के अंदर एक डिसएडवांटेज है कि यहाँ पर ओनली एस सी, एस टी और ओबीसी के कैंडिडेट ही यहाँ पर एलिजिबल रहने वाले। आप यहाँ से इसकी नोटिफिकेशन से रीड आउट भी कर सकते हैं कि इन्होंने नोटिफिकेशन में क्लियरली मेंशन किया हुआ है कि online application are invited for eligible candidate for the following reserve post for S C, S T, OBC category on direct recruitment basis. मतलब यहाँ पर एस सी, एस टी और ओबीसी के कैंडिडेट ही यहाँ पर एलिजिबल रहने वाले। और जो यहाँ आपको वैकेंसी देखने को मिलने वाली है वो साइंटिफिक असिस्टेंट पोस्ट के लिए यहाँ आपको वैकेंसी देखने को मिलने वाली है। और ओनली यहाँ पर डिप्लोमा कैंडिडेट एंड बीएससी के कैंडिडेट यहाँ पर एलिजिबल रहने वाले, एज अ फ्रेशर आप इस रिक्रूटमेंट के लिए एलिजिबल रहने वाले। और जो भी कैंडिडेट बी बीटेक इस वीडियो को देख रहे हैं वो स्किप कर सकते हैं या फिर आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके रख सकते हैं ताकि जो भी न्यू वीडियो अपलोड हो वो आपके लिए हेल्पफुल हो सके। चलिए यहाँ पोस्ट नेम वाइज वैकेंसी के बारे में डिस्कस करते हैं। सिविल के लिए यहाँ आपको टोटल वन वैकेंसी देखने को मिलने वाली है। जो भी कैंडिडेट का डिप्लोमा हुआ है थ्री ईयर का सिविल इंजीनियरिंग से, उनके लिए यहाँ आपको वन वैकेंसी है। और ये जो वन वैकेंसी है वो ओनली एससी कैटेगरी के लिए यहाँ आपको वैकेंसी देखने को मिलने वाली है। अगर आपके पास सिक्सटी परसेंट का मार्क है डिप्लोमा में तो आप यहाँ पर एलिजिबल रहने वाले सिविल इंजीनियरिंग पोस्ट के लिए। एक जो यहाँ आपका पोस्ट नेम देखने को मिलने वाला है, अगर आपके पास डिप्लोमा है कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग में तो आप यहाँ पर एलिजिबल रहने वाले, आपके लिए यहाँ आपको थ्री वैकेंसी देखने को मिलने वाली है। और जो यहाँ आपकी कैटेगरी वाइज वैकेंसी है, अगर एससी में है तो आपके लिए वन वैकेंसी है, एसटी के लिए वन वैकेंसी है एंड ओबीसी कैटेगरी के लिए यहाँ पर आपको वन वैकेंसी देखने को मिलने वाली है। टोटल यहाँ कंप्यूटर के लिए थ्री वैकेंसी है। जो भी कैंडिडेट का डिप्लोमा हुआ है इंजीनियरिंग में थ्री ईयर का कंप्यूटर साइंस से, वो यहाँ पर एलिजिबल रहने वाले हैं। या फिर अगर आपके पास बीएससी है कंप्यूटर साइंस में तो भी आप इस रिक्रूटमेंट के लिए एलिजिबल रहने वाले, मतलब ये कंप्यूटर साइंस पोस्ट के लिए आप एलिजिबल रहने वाले। नेक्स्ट यहाँ अगर जो पोस्ट की बात करें इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रिकल के लिए यहाँ सबसे ज़्यादा वैकेंसी देखने को मिलने वाली है। टोटल यहाँ आपको टेन पोस्ट पे यहाँ आपको इलेक्ट्रिकल के लिए वैकेंसी देखने को मिलने वाली है। जो भी कैंडिडेट का डिप्लोमा अगर इलेक्ट्रिकल ब्रांचेस से हुआ तो आपके लिए यहाँ आपको टेन वैकेंसी, आप यहाँ से कैटेगरी वाइज वैकेंसी को भी रीड आउट कर सकेंगे। इसकी कंप्लीट नोटिफिकेशन की पीडीएफ मैं आपको Telegram Page पर प्रोवाइड कर दूंगा। जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड है वो Telegram Page को ज्वाइन करके इसकी कंप्लीट नोटिफिकेशन को आप इजीली रीड आउट कर सकते हैं। उसकी बात करें तो अगर आपके पास डिप्लोमा है इंस्ट्रूमेंटेशन में तो आप यहाँ पर एलिजिबल रहने वाले हैं। आपके लिए टोटल यहाँ आपको फाइव वैकेंसी देखने को मिलने वाली है। और जितने भी डिप्लोमा कैंडिडेट में ब्रांचेस है सिक्सटी परसेंट से एबो एग्रीगेट है तो ही आप यहाँ पर एलिजिबल रहने। नेक्स्ट पोस्ट की बात करें तो मैकेनिकल के लिए यहाँ आपको वैकेंसी देखने को मिलने वाली है। जो भी कैंडिडेट का डिप्लोमा अगर मैकेनिकल ब्रांचेस से हुआ वो यहाँ पर एलिजिबल रहने वाले हैं। आपके लिए टेन वैकेंसी यहाँ पर आपको देखने को मिलने वाली है। नेक्स्ट पोस्ट की बात करें तो इलेक्ट्रॉनिक्स, जो भी कैंडिडेट का अगर डिप्लोमा इलेक्ट्रॉनिक्स से हुआ उनके लिए यहाँ आपको टेन वैकेंसी। और जो यहाँ आपका लास्ट का पोस्ट देखने को मिल रहा है, अगर आपको बीएससी फिजिक्स है तो आपके लिए यहाँ टोटल ट्वेल्व पोस्ट पे आपको वैकेंसी देखने को मिलने वाली है। अगर आपके पास बीएससी है फिजिक्स में विथ मिनिमम सिक्सटी परसेंट मार्क तो आप यहाँ पर इस पोस्ट के लिए एलिजिबल रहने वाले हैं। इस तरीके से यहाँ आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है कि जो भी कैंडिडेट के पास डिप्लोमा है इंजीनियरिंग में वो यहाँ पर एलिजिबल रहने वाले हैं और जो भी कैंडिडेट के पास बीएससी है वो भी यहाँ पर एलिजिबल रहने वाले हैं। नोटिफिकेशन मैं आपको Telegram Page पर प्रोवाइड कर दूंगा। जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड है इसको नोटिफिकेशन को रीड आउट करने के लिए वो Telegram Page को ज्वाइन करके इसकी कंप्लीट नोटिफिकेशन को आप एक बार रीड आउट भी कर सकते हैं। एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्टिंग डेट की बात करें तो फिफ्टीन फरवरी 2023 से एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट होने वाले हैं और जो इसकी लिंक एक्टिवेट होने वाली है वो फिफ्टीन फरवरी से इसकी एप्लीकेशन फॉर्म की लिंक एक्टिवेट होने वाली है। डायरेक्ट अप्लाई करने का लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, आप वहां से जाकर डायरेक्टली एप्लीकेशन फॉर्म को इजीली फिलअप भी कर सकेंगे। एंड जो इसकी लास्ट डेट रहने वाली है वो फिफ्टीन मार्च 2023 इसकी लास्ट डेट रहने वाली है। जॉब डिस्क्रिप्शन की बात करें तो जिस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं मतलब यहाँ आपका जॉब रोल क्या रहने वाला है, आप यहाँ से रीड आउट भी कर सकते हैं। लिमिट की बात करें तो जो यहाँ आपकी मिनिमम एज लिमिट देखने को मिलने वाली है वो एटीन है और मैक्सिमम यहाँ आपको थर्टी ईयर यहाँ आपकी मैक्सिमम एज लिमिट देखने को मिलने वाली है। रिलैक्सेशन आपको एज पर गवर्नमेंट रूल के हिसाब से यहाँ आपको रिलैक्सेशन भी प्रोवाइड होने वाला है। जैसा S C S T category के लिए यहाँ आपको फाइव ईयर का रिलैक्सेशन है, सी एन सी एल के लिए यहाँ आपको थ्री ईयर का रिलैक्सेशन देखने को मिलने वाला है और जो कैंडिडेट पीडब्ल्यूडी कैटेगरी में आते हैं उनके लिए यहाँ आपको टेन ईयर का रिलैक्सेशन देखने को मिलने वाला है। सैलरी की बात करें यहाँ तो आपको पे लेवल सिक्स के अकॉर्डिंग यहाँ आपको सैलरी प्रोवाइड होने वाली है। थर्टी फाइव थाउजेंड यहाँ आपको पर मंथ के लिए सैलरी प्रोवाइड होने वाली है। हज़ार चार सौ यहाँ आपको पर मंथ के लिए सैलरी प्रोवाइड होने वाली है। प्लस यहाँ आपको अदर अलायंसेस भी यहाँ आपको प्रोवाइड होने वाले हैं। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो ओनली यहाँ आपका objective type question and personal interview के बेसिस में यहाँ आपका फाइनल सिलेक्शन होने वाला है। मतलब यहाँ आपका रिटन टेस्ट एंड जो भी आपका पर्सनल इंटरव्यू है उसके बेसिस पे आपका फाइनल सिलेक्शन होने वाला है। मतलब जो भी कैंडिडेट रिटन टेस्ट को शॉर्टलिस्ट करेंगे उन्हें पर्सनल इंटरव्यू के लिए कॉल किया जाने वाला। एप्लीकेशन फीस के चार्जेस की बात करें तो जो भी candidate general EWS OBC category में आते हैं उनके लिए यहाँ आपको two hundred rupees application fees के चार्जेस पे करना है। और जो candidate S C S T female P W B D E ex serviceman E W S category में आते हैं उनके लिए आपको कोई भी फीस भरने की जरूरत नहीं है। एप्लीकेशन फीस के चार्जेस पे करने का प्रोसेस है वो भी आप यहाँ से रीड आउट कर सकते हैं। इसकी कंप्लीट नोटिफिकेशन की पीडीएफ भी मैं आपको Telegram Page पर प्रोवाइड कर रहा हूँ, आप वहाँ से आकर इसकी कंप्लीट नोटिफिकेशन को आप इजीली रीड आउट कर सकेंगे। ओनली यहाँ पर इंडिया के कैंडिडेट यहाँ पर एलिजिबल रहने वाले, कोई भी स्टेट हो या कोई भी डिस्ट्रिक्ट हो आप यहाँ पर इजीली अप्लाई कर सकते हैं। एंड जो यहाँ आपके रिटन एग्जामिनेशन के सेंटर देखने को मिलने वाले हैं वो दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, चेन्नई, गुवाहाटी एंड अहमदाबाद एंड गांधीनगर यहाँ आपके रिटन टेस्ट के सेंटर देखने को मिलने वाले हैं। और जो भी कैंडिडेट अगर रिटन एग्जाम में शॉर्टलिस्ट होते हैं तो उनका जो यहाँ आपका इंटरव्यू का लोकेशन देखने को मिलने वाला है वो आईपीआर गांधीनगर यहाँ आपका इंटरव्यू का लोकेशन देखने को मिलने वाला है, मतलब जो आपका पर्सनल इंटरव्यू जो फाइनल राउंड रहने वाला है वो आपका पर्सनल इंटरव्यू के बेसिस पे ही आपका फाइनल सिलेक्शन होने वाला है। एंड जो इसकी लास्ट डेट रहने वाली है वो 15 मार्च 2023 इसकी लास्ट डेट रहने वाली है। अप्लाई करने का लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, आप वहां से जाकर डायरेक्टली एप्लीकेशन फॉर्म को इजीली फिलअप भी कर सकेंगे। एंड जो यहाँ अप्लाई करने के टाइम इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है वो भी आप यहाँ से रीड आउट कर सकेंगे कि जो यहाँ आपको अपलोड करना है इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट वो भी आप यहाँ से रीड आउट कर सकते हैं, या फिर आप टेलीग्राम पर जाकर इसकी कंप्लीट नोटिफिकेशन को आप इजीली रीड आउट भी कर सकते हैं। लास्ट डेट रहने वाली है वो 15 मार्च 2023 इसकी लास्ट डेट रहने वाली है। एप्लीकेशन फॉर्म की स्टार्ट जो लिंक एक्टिवेट होने वाली है वो 15 फरवरी 2023 से आपके एप्लीकेशन फॉर्म एक्टिवेट होने वाली है। इस तरीके से ये नोटिफिकेशन है। इस नोटिफिकेशन के अंदर अगर आपको कोई भी क्वेश्चन या डाउट रहते हैं तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर से पूछ सकते हैं, हम कोशिश करेंगे आपके कमेंट की रिप्लाई करने की। एंड अगर आपको ये चैनल पर वीडियो हेल्पफुल लगे तो आप ये चैनल को इजीली सब्सक्राइब करके रख सकते हैं ताकि जो भी न्यू वीडियो अपलोड हो उसकी नोटिफिकेशन भी सबसे पहले आप तक प्रोवाइड हो।